नमस्कार दोस्तों, Get Success two four seven के एक और न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो राजस्थान पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम स्टार्ट हो चुके हैं। छः नवंबर के शिफ्ट वन शिफ्ट टू दोनों कंप्लीट हो चुकी है। तो यहाँ पे इस वीडियो के अंदर अब जिनका भी एग्ज़ाम बाकी है, जैसे कि सात नवंबर और आठ नवंबर के विद्यार्थियों के लिए वीडियो बना रहा हूँ ताकि उनको पता चल सके कि किस हिसाब से आपका पेपर आ रहा है। अब आपको लास्ट टाइम पे क्या पढ़ना चाहिए, क्योंकि आप पूरा तो पढ़ नहीं सकते हो, लेकिन जो टॉपिक्स ज़्यादातर अब पूछे जा रहे हैं, जिस हिसाब से पेपर बन रहा है, वो एनालिसिस करके आपके लिए लेके आया हूँ ताकि आपको पता चल सके कि लास्ट में आप उन चीज़ों का फटाफट से रिवीजन कर सकें ताकि आप एक अच्छा स्कोर कर सकें। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट और शेयर जरूर करना। तो मैं आपको यहाँ पे सब्जेक्ट वाइज बताऊंगा कि किस सब्जेक्ट का लेवल कैसा रहा है, आपको क्या पढ़ना है और किन टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे रीजनिंग की। सबसे पहले मैं अगर इसके लेवल की बात करूँ तो रीजनिंग का लेवल ईजी आया है। आराम से स्टूडेंट्स ने बहुत अच्छा स्कोर किया है। फर्स्ट शिफ्ट सेकंड शिफ्ट दोनों की अगर मैं बात करूं तो रीजनिंग का लेवल कोई हार्ड नहीं है। हाँ, कोई कुछ क्वेश्चंस मॉडरेट लेवल के हो सकते हैं, लेकिन ओवरऑल अगर मैं बात करूं रीजनिंग की तो हर एक विद्यार्थी ने ऑलमोस्ट सभी अटेंड किए हैं और उनके सही भी हुए हैं। तो ईजी लेवल का आपका रीजनिंग बना है। देखिए रीजनिंग में ज़्यादातर क्वेश्चंस कहाँ से बन रहे हैं वो भी सुन लीजिए। एक तो आपके डायरेक्शन, दिशा के, यानी कि कोई बंदा है इस पंद्रह मीटर इधर चल रहा है, फिर पंद्रह मीटर इधर चल रहा है, फिर बीस मीटर इधर चल रहा है, तो लास्ट में बताना कि किस डायरेक्शन में वो है, तो वो वाले क्वेश्चंस बन रहे हैं। कम से कम तीन से चार क्वेश्चन आपके वो बन रहे हैं। एक आपके कथन निष्कर्ष के बहुत सारे क्वेश्चंस बन रहे हैं, ये क्वेश्चंस आपके बहुत हैं। अगर आपको देखना है कि लास्ट टाइम पर आप ये क्वेश्चंस दो चार रिवाइज कर पाओ तो देख लीजिएगा। एक आपके डायग्राम के क्वेश्चंस है ना, कि अभी इस दिशा में है और चार पांच डायग्राम आपको दे देंगे कि इनमें से इसको, इस डायग्राम को पूरा करना है तो चौथा ऑप्शन क्या हो जाएगा, उस हिसाब से डायग्राम के क्वेश्चंस है अलग अलग टाइप में है। एक प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड वाले हैं, जैसे कि आपको कुछ सीरीज दे दी है कि सिक्सटीन माइनस एट फिर ब्रैकेट प्लस आठ, इस हिसाब से दे दिया कि प्लस की जगह माइनस रखो, माइनस की जगह मल्टीप्लाई रखो। याद आए क्वेश्चंस? वैसे क्वेश्चंस आपके बन रहे हैं। उसके अलावा सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो बन रहे हैं वो भिन्न छांटने वाले हैं, यानी कि तीन चार नाम आपको देंगे, उनमें से पूछा जाएगा कि सबसे अलग कौन सा है, वो आपको अलग करना है। वो अच्छे इजी क्वेश्चन है। कूट भाषा वाले क्वेश्चंस यानी कि कोडिंग वाले क्वेश्चंस, जैसे कि बोल देंगे कि इजी को लिखना है, इजी को लिखा जा रहा है हार्ड, ठीक है, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, वो समझ जाना आप। इजी को किसी कोड भाषा में हार्ड लिखा जा रहा है तो कंफर्ट को क्या लिखा जाएगा, इस हिसाब से ये पूछा जा रहा है कंफर्ट को क्या लिखा जाएगा, चार ऑप्शन दे दिए हैं। तो इस हिसाब से रीजनिंग, और रीजनिंग ईजी है, आराम से अगर आप ध्यान लगा के सोच के अगर क्वेश्चंस करते हो तो आराम से आप निन्यानवे परसेंट क्वेश्चंस अटेंड कर पाओगे, वो भी बिना किसी नेगेटिव मार्किंग के। ध्यान रखना, नेगेटिव मार्किंग बिल्कुल नहीं करनी है। पेपर का लेवल ईजी आ रहा है, लगभग मॉडरेट पेपर ओवरऑल अगर मैं बात करूं तो मॉडरेट आपका पेपर लेवल आ रहा है। कुछ क्वेश्चंस हार्ड है, लेकिन ज़्यादातर जो क्वेश्चंस है वो ईजी और मॉडरेट है। तो ध्यान रखना है, आपको स्कोर करना है, नेगेटिव मार्किंग बिल्कुल नहीं करनी है। बात यहाँ पे खत्म हो गई रीजनिंग की। नेक्स्ट मैं बात करता हूँ कंप्यूटर की। देखिए आज वाले पेपर की अगर मैं बात करूँ तो कंप्यूटर के क्वेश्चंस ज़्यादा आ रहे हैं और कहीं कहीं पे कंप्यूटर का जो लेवल में अगर मैं बात करूँ कितना आया है, मॉडरेट टू हार्ड लेवल का आपका कंप्यूटर का लेवल आया है। अब ये चीज़ सुन के घबरा मत जाना, मैं आपको बता देता हूँ कि हार्ड क्यों बना लोगों के लिए, क्योंकि उन्होंने कंप्यूटर में ऐसे क्वेश्चंस सोचे नहीं होंगे कि इस हिसाब से क्वेश्चंस आपके बनेंगे। देखिए कहाँ कहाँ से क्वेश्चन बन रहे पहले वो सुन लीजिए। एक तो आपके शॉर्टकट कीज़, ठीक है, शॉर्टकट कीज़ जितनी भी है वो रट लीजिए। उसके अलावा इनपुट आउटपुट डिवाइस से बहुत सारे क्वेश्चंस बन रहे हैं, इनपुट एंड आउटपुट डिवाइस बहुत सारे, कम से कम दो तीन क्वेश्चन तो यहीं से बन रहे हैं, ठीक है। ज़्यादातर क्वेश्चंस प्रिंटर से बन रहे हैं, प्रिंटर से आप पढ़ लीजिएगा, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं। उसके अलावा और भी क्वेश्चंस है जैसे कि फुल फॉर्म्स, कंप्यूटर के आपके फुल फॉर्म्स भी पूछे जा रहे हैं, ठीक है, कम से कम दो तीन तो आपको मिल ही जाएंगे। उसके अलावा कंप्यूटर का बेसिक नॉलेज पूछा जा रहा है, ठीक है, किसी में से भी पूछ सकते हैं, इंटरनेट का पूछ रहे हैं आपसे, M S Excel, M S Word, यानी कि जो एम एस ऑफिस पूरा है वहाँ से क्वेश्चंस पूछ रहे हैं आपके। और बेसिक जो कंप्यूटर का नॉलेज है अगर आपको वो आता है, यानी कि अच्छे से अगर आपने बेसिक कंप्यूटर पढ़ रखा है तो क्वेश्चन वहाँ से बन रहे हैं। यानी कि आज क्या है कि क्वेश्चंस एकदम बेसिक बने ना, इसीलिए वो लेवल आपको हार्ड लग रहा है। वो आराम से बेसिक चीज़ें पूछते हैं कि इसको करने से ये ये होता है, यानी कि इसकी शॉर्टकट की क्या है, इस टाइप से जो क्वेश्चंस बन रहे हैं वो आपको हार्ड लग रहे हैं। हालांकि हार्ड है नहीं, लेकिन बेसिक लेवल जब पूछा जाता है तो वो हार्ड ऑटोमेटिक बन जाता है। तो ये बात हो गई कंप्यूटर की। आगे मैं बात करूंगा जीके की। जीके मैं आपको यहाँ पे कंबाइंड बता रहा हूँ, राजस्थान प्लस इंडिया के मैं कंबाइंड बात कर रहा हूँ। तो अगर राजस्थान जीके और इंडिया जीके की बात करूँ तो ईजी टू मॉडरेट लेवल का आपका जीके आया है, ठीक है, ये कोई ज़्यादा हार्ड लेवल का नहीं है। हाँ, कुछ दो चार क्वेश्चंस हो सकते हैं, बाकी ईजी टू मॉडरेट लेवल आपका चला है राजस्थान का जीके और इंडिया का जीके। अब यहाँ पे सुन लीजिए कौन कौन से टॉपिक्स आपको लास्ट टाइम पे देखने हैं, ठीक है। एक तो प्रथम यानी कि फर्स्ट। अब बात करूँ अगर मैं राजस्थान के कोई भी प्रथम की, अगर आपसे पूछे कि राजस्थान का प्रथम मुख्यमंत्री कौन था, या इंडिया का किसी का कुछ पूछ सकता है, किसी स्पोर्ट्स का कोई पूछ सकता है कि ये अवार्ड सबसे पहले किसने जीता था, इस हिसाब से प्रथम इंडिया और राजस्थान दोनों में पूछा जा रहा है, ठीक है। ये मैंने आपको पहले भी बहुत बार बताया था कि प्रथम हमेशा पूछे जाते हैं। अच्छा, स्पोर्ट्स से क्वेश्चन बन रहे हैं आपके, डायरेक्ट पर्सन का नाम दे रखा है और पूछ रहे हैं कि ये किस स्पोर्ट्स से बिलोंग करता है। और दूसरा क्वेश्चन आपके बना है विनर का, ऐसा पूछा जा रहा है कि ये स्पोर्ट्स या ये ट्रॉफी किसने जीती थी इस ईयर के अंदर, ठीक है। करंट अफेयर्स के बाद मैं बाद में करूंगा, लेकिन ये आप जीके और ये कमेंट्स एक बार सुन लीजिए। राजस्थान के मंत्री, कम से कम तीन से चार क्वेश्चंस आज बने हैं हर एक शिफ्ट में। तो राजस्थान के जो मंत्री है यानी कि राजस्थान के वर्तमान में कौन क्या है, ये वीडियो मैंने एक सेपरेट बना रखा है स्पेशल राजस्थान पुलिस कांस्टेबल के लिए। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो चैनल पर आके जरूर देख लेना, वहाँ से तीन से चार क्वेश्चन बन रहे हैं हर एक शिफ्ट में, ठीक है। उपनाम के क्वेश्चन आ रहे हैं। अब उपनाम आपके जगह का पूछा जा रहा है, साथ साथ में पर्सन का भी पूछा जा रहा है। किसी नदी का पूछ लेंगे, किसी जगह का पूछेंगे, किसी इंसान का दूसरा नाम पूछ सकते हैं कि इसका उपनाम क्या है, ऐसे क्वेश्चन बन रहे हैं। एक जनसंख्या, ठीक है, जनगणना जो दो हज़ार ग्यारह थी, है ना, जनगणना दो हज़ार ग्यारह, यहाँ से क्वेश्चन बन रहे हैं, इसे रट लेना, ठीक है। इंडिया और राजस्थान दोनों के संदर्भ में बात कर रहा हूँ। देखिए, एक राजस्थान का आज राज्य पुष्प और राज्य वृक्ष का क्वेश्चन बन चुका है, तो कल आप राज्य पशु वगैरह जो एक्स्ट्रा जो बचे हैं ना वो आप पढ़ के जाना, ठीक है। राज्य पुष्प वगैरह, राज्य पशु है जो भी है वो सारे आप पढ़ के जाना, तो वहाँ से आपके क्वेश्चन बन रहे हैं। बांध यानी कि डैम से क्वेश्चन बन रहे हैं आपके, डायरेक्ट नदी से क्वेश्चन बन रहे हैं, ठीक है। अभ्यारण्य से क्वेश्चन बन रहे हैं, डायरेक्ट बन रहे हैं, सीधा सीधा पूछ रहे हैं कि इसका इस अभ्यारण्य को कब बनाया गया था, ईयर पूछ रहे हैं। नदी से क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि ये नदी आ, कौन से ज़िले के पास में है या किस ज़िले के पास में ये नदी है, ऐसे बन रहे हैं। डैम का क्वेश्चन बन रहा है, ये डैम कहाँ पे स्थित है, ठीक है। अभ्यारण्य से ये भी क्वेश्चन बना है कि ये अभ्यारण्य किस ज़िले में है। ईजी लेवल के क्वेश्चन बन रहे हैं ये वाले। एक कार्यकाल का पूछा जा रहा है, ठीक है, किसी भी राजा का या किसी भी मंत्री वगैरह का आप याद रख लीजिए, कार्यकाल यहाँ से आपसे पूछा जा रहा है। अच्छा, के निर्माण का कोई फेमस जगह बोल दी जाएगी आपसे और पूछा जा रहा है कि इस जगह का निर्माण किसने करवाया था, तो ये आपके क्वेश्चंस यहाँ पे बन रहे हैं। अच्छा, एक ईयर के क्वेश्चन बन रहे हैं जीके में, सीधा सीधा ईयर पूछा जा रहा है कि कोई संगठन है उसका गठन कब हुआ था, यानी कि वो कब बना था, एक तो वो ईयर आपसे पूछा रहा है। कोई युद्ध हुआ था, यानी कि कोई आपका युद्ध वगैरह हुआ है पुराने समय के अंदर, उसका ईयर आपसे पूछा जा रहा है। पानीपत का, तराइन का, जो भी है, ऐसे आपसे ईयर पूछा जा रहा है। तो ईयर इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे माइनस मार्किंग नहीं करनी है क्योंकि ईयर में तुक्का नहीं लगा सकते आप, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा अवॉइड करना है, अगर आता है तो ही करना है वैसे क्वेश्चंस। बात करूँ दोस्तों मैं करंट अफेयर्स की, तो सबसे बड़ा फेरबदल यहीं पे हुआ है। करंट अफेयर्स सभी दोस्तों ने यह सोचा गया था कि दो हज़ार बीस के ज़्यादातर ये क्वेश्चन बनेंगे, लेकिन बन कहाँ से रहे हैं, दो हज़ार उन्नीस से। एग्जाम से पहले मैंने आपको यही कहा था कि दो हज़ार उन्नीस को पढ़ के जाना, उन्नीस से करंट अफेयर्स बनेंगे, और वही हो रहा है। दो हज़ार उन्नीस से आपके करंट अफेयर्स बन रहे हैं। दो हज़ार बीस से हालांकि एक दो क्वेश्चन बने हैं, एक तो आपके कोरोना का बना है क्वेश्चन और एक दो और भी बना है, लेकिन मोस्ट ऑफ the question, अगर मैं नाइन्टी परसेंट क्वेश्चंस की बात करूं तो आपके दो हज़ार उन्नीस का करंट अफेयर्स बना है।
एग्जाम से पहले मैंने आपको बोला भी था कि दो हज़ार बीस का तो ठीक है आप पढ़ रहे हो, लेकिन दो हज़ार उन्नीस का पढ़ के जाना। काफ़ी दोस्त बोल रहे थे कि सर दो हज़ार बीस का ही आएगा, उन्नीस का नहीं आएगा। मैंने उस टाइम भी कहा था आपको दो हज़ार उन्नीस का पढ़ लीजिए, आपके एग्जाम में ज़रूर वहाँ से क्वेश्चंस बनेंगे, और वही हो रहा है, दो हज़ार उन्नीस के बन रहे हैं और ज़्यादा पुराने भी बन रहे हैं, दो हज़ार सोलह सत्रह अठारह के भी बन रहे हैं करंट अफेयर्स, लेकिन कम से कम दो हज़ार उन्नीस का आपको याद होना चाहिए। और करंट अफेयर्स में हर एक टाइप के क्वेश्चन है, स्पोर्ट्स वगैरह या कोई किसी ने जीता है करा है, तो हर टाइप के करंट अफेयर्स के आपके क्वेश्चंस बन रहे हैं। अच्छा, करंट अफेयर्स की मैं बात करूँ तो वो भी आपके मॉडरेट टू हार्ड होगा, क्योंकि पुराने बन रहे हैं तो वो आपके हार्ड लेवल के अंदर गिने जाते हैं। बात करें अगर साइंस की, तो साइंस के देखिए क्वेश्चंस भी ज़्यादा नहीं बन रहे हैं, और साइंस की अगर मैं बात करूँ तो ईजी टू मॉडरेट आप कह सकते हो, ज़्यादा हार्ड लेवल नहीं आ रहा है साइंस का। और साइंस के बेसिक से क्वेश्चन है, विटामिन वगैरह के क्वेश्चन आपके बन रहे हैं, ठीक है, और स्पेस वगैरह के क्वेश्चंस बन रहे हैं, तो ज़्यादा क्वेश्चंस बन भी नहीं रहे हैं और ज़्यादा हार्ड भी नहीं बन रहे हैं। अच्छा, यहाँ से बात करते हैं महिला एवं बाल अपराध की बात करते हैं, तो ये भी आपके ईजी टू मॉडरेट लेवल के क्वेश्चन है, ठीक है। अगर आपने क्वेश्चंस वगैरह कम से कम पाँच सौ हज़ार क्वेश्चंस अगर इसके निकाले होंगे कम से कम किसी बुक से या कहीं से भी, तो आराम से आपको क्वेश्चंस आ रहे हैं। सीधी सीधी धाराएं पूछी जा रही है, इस धारा में क्या होता है, इसके लिए क्या होता है, कौन सा दंड है, इस धारा में किसको शामिल किया गया है, ऐसे क्वेश्चंस डायरेक्टली बन रहे हैं। तो ये वाला टॉपिक भी आपका हार्ड नहीं बन रहा है। तो मेन अगर मैं बात करूँ तो ज़्यादातर अब आपको ध्यान देना है आपकी रीजनिंग पे, क्योंकि रीजनिंग ईजी आ रही है तो आपको छोड़ने नहीं है। कंप्यूटर के जो टॉपिक्स मैंने आपको बताए हैं वो रट लेना, वहाँ से क्वेश्चंस बन रहे हैं। कंप्यूटर थोड़ा सा थोड़ा बहुत लिटिल बिट हार्ड बन रहा है। इंडिया जी के राजस्थान जी के आपका ज़्यादा हार्ड बन नहीं रहा है। करंट अफेयर थोड़ा सा पुराना आ रहा है इसीलिए आपको हार्ड लग रहा है, और बाकी आपका ये वाला पूरा लेवल है। तो मैंने आपको पूरा डिटेल में बता दिया है। अब इस तरीके से आप अपनी आगे जिनका भी एग्जाम है सात और आठ को, वो आराम से देख के जाना और आराम से पढ़ लेना। तो आज के वीडियो में दोस्तों बस इतना ही, और ऐसे ही डेली वीडियो चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लेना। तो दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।